जिहां नमस्कार दोस्तों, पुना हुपस्थित हैं हम, आप सभी के सामने दोस्तों, एक नई और शदी को ले करके, जो आपके लिए बेहत कारगर और बेहत लाफकारी साबित होने वाली है, अक्सर घरों में सब्जियों वा दालों में हिंग डाली जाती है, हिंग खाने में खुश्बू के साथ साथ उसको स्वाद भी बढ़ाती है दोस्तों, लेकिन इसके अलावा भी हिंग के बहुत सारे फायदे हैं, जिसकी वज़े से इसका इस्तेमाल लगभग हर कीचन में किया जाता है, तो आएए, आज हम इसके लाफ समझते हैं दोस्तों, और लाफों के बारे में जानते हैं, अपच का उपचार, जिहां, अपच का उपचार, अपच और पेट की अन्य समस्याओं के लिए हिंग का इस्तेमाल प्राचीन काल से किया जाता रहा है, इसके एंटी इंफ्लेमेंटरी और एंटी ऑक्सिदेंट्स तत्वर, खराब पेट, एसीडिटी पेट के कीड़े, इरिटेबल, बोवेल सिंड्रोम आदी समस्याओं में राहत पहुचाते हैं, महिलाओं की समस्याओं में लावकारी, जिहां, हिंग में मौजूद एंटी इंफ्लेमोटरी तत्वर, पीरियर्ट्स से जुड़ी सभी तकलीफ हों, जैसे की क्रैंप्स, अनि लिव कोरिया और कैंडीडा इंफेक्शन जल्दी ठी करने में भी हिंग मदद करती हैं, पुरुषों की योन समस्याओं में फायदा, क्या आपको मालूम है कि हिंग का इस्तेमाल पुरुषों में नपुन सकता दूर करने, तथा शिघर पतन, स्पांग की कमी का उपचान कर समस्याओं से आप अपना बचाओ कर सकें, इसके अलावा एक गिलास गर्म पानी में हिंग मिलाकर पीने से खून का दौरा तेज हो जाता है, जिससे की लिवीडो बढ़ता है दोस्तों, सांस संबंधी समस्याओं से लड़ती है, जिहां हिंग प्राकृतिक रूप से बल्ग के साथ मिलाकर खाने से खांसी, वो ब्रोकाइंटीस की समस्या में आराम मिलता है, बलड शूगर लेवल कम करता है, क्या आप अपना बलड शूगर लेवल कम करना चाहते हैं, फिर तो आपको अपने खाने में हिंग डालना हीं चाहिए दोस्तों, तभी ये अपना एंटिड डाइबिटिक प्रभाव दिखा पाएगा हिंग इंसुलीन को छिपाने के लिए अगनाशय की कोशिकाओं को उत्तेजित करता है जिसे के ब्लड शुगर लेवल कम होता है हाई ब्लड प्रेशर को नियंत्रित करें जिहां हिंग में कोमरिंस नाम का एक तत्व होता है जो खून को पतला करके ब्लड फ्लो ब्रहाता है इसकी वजह से खून के ठक्के भी नहीं जमते हैं दोस्तों इससे ब्लड का कोलेस्ट्रॉल लेवल और शरीर में ट्राइगलिस्राइड घटता है जिनकी वजह से हाईपर टेंशन से बचा जा सकता है दर्द मेराहत क्या आपको मालू और दें आधी का दर्द ठीक किया जा सकता है दरसल हिंग में एंटी ऑक्सीडेंज और दर्द निवारक तत्तों मौझूद होते हैं जो आपको दर्द से रहत दिलाने में मदद करते हैं दर्द होने पर एक गिलास गरम पानी में एक चुट के हिंग मिलाकर पीलें दांत के दर्द में हिंग और निम्बू के रस का पिष्ट बना कर लगाएं आपकी समस्या दूर हो जाएगी दोस्तों कैंसर का जोखिम कम करता है जी हैं हिंग में शक्तिशाली इंटी ऑक्षिदेंट्स होता है जब आप इसे लगातार खाते हैं तो यह फ्री रेडिकल्स से शरीर की क को शिकाओं को बचाओ प्रदान करती हैं हिंग की कैंसर विरोधी गति विधी कैंसर को शिकाओं का विकास और उद्ध करती हैं त्वचा की समस्याओं को दूर करती हैं जी हां हिंग में उच्च मात्रा में एंटी इंफ्लेमोटरी तत्व होते हैं जिनकी वजह से इसे स्की हिंग की अर उत्पादों में मिलाया जाता है ये त्वचा की जलन जैसी समस्याओं को दूर करने की छमता रखती है त्वचा पर लगाने पर हिंग अपना ठंडा प्रभाव दिखाती है और साथ ही त्वचा की समस्याओं के लिए उत्तरदाई बैक्टीरिया का भी सफाया करत है तो इस प्रकार से आज की हमारी और शदी रही दोस्तों हिंग अगली बार हम मिलेंगे आप सभी से एक और नई और शदी लेकर एक और नया टॉपिक लेकर जाब के लिए बेहदलावकारी होगा तब तक के लिए धन्यवाद